नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी और Ptet एग्जाम 2020 के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखते रहिए और अंत में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि YouTube channel को Subscribe जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बताइए दोस्तों, आंतरिक प्रवाह की दृष्टि से राजस्थान की सबसे लंबी नदी है मित्रों घग्गर नदी। इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। घग्गर नदी की जो कुल लंबाई है वो है चार सौ पैंसठ किलोमीटर, चार सौ पैंसठ किलोमीटर, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, गोखरू आभूषण पहने जाते हैं। तो मित्रों जो गोखरू आभूषण है यह पहना जाता है हाथ में, इसका ऑप्शन बी राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वालर नृत्य निम्नलिखित में से किस जनजाति का प्रमुख नृत्य है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो आपको याद रखना है वालर नृत्य गरासिया जनजाति का प्रमुख नृत्य है, इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, आगरा का ताजमहल तथा कोलकाता का विक्टोरिया मेमोरियल में कहाँ का संगमरमर प्रयोग किया गया है? तो दोस्तों आगरा का ताजमहल और कोलकाता का विक्टोरिया मेमोरियल, यहाँ पर मकराना का संगमरमर यूज किया गया, इसका सी ऑप्शन राइट है। मकराना नागौर में है, यह आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि माधो सागर बांध जिस जिले में स्थित है वह है। तो मित्रों माधो सागर बांध है दौसा जिले में स्थित है, इसका डी ऑप्शन राइट है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। इस YouTube channel पर प्री बीएसटीसी और Ptet एग्जाम से related daily model paper upload किया जाता है, तो इसे Subscribe भी जरूर करना है। अगला क्वेश्चन है कि काला संगमरमर किस स्थान का प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ध्यान रखना है काला संगमरमर है यह भैंसलाना जयपुर का फेमस है, इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगमरमर मंडी किशनगढ़ अजमेर में स्थित है, यह मंडी किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? तो संगमरमर मंडी के रूप में विकसित किया गया किशनगढ़ अजमेर को, और यह मंडी है मित्रों एन एच अड़तालीस पर, इसका डी ऑप्शन राइट है। राजस्थान का सबसे व्यस्तम राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच अड़तालीस, एन एच आठ है, इसका नया नाम है एन एच अड़तालीस, ये भी आपको ध्यान रखना है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, सत्य कथन बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको चार फैक्ट अच्छी तरह से याद हो जाएंगे। तो बात करते हैं ऑप्शन इसका डी है वो राइट हो जाए, सभी सत्य कथन है। तो देख लेते हैं, पीला संगमरमर जैसलमेर का प्रसिद्ध है, ये आपको ध्यान रखना है। हरा संगमरमर ऋषभदेव उदयपुर का प्रसिद्ध है, तो ध्यान रखना हरा संगमरमर ऋषभदेव उदयपुर का फेमस है। और गुलाबी संगमरमर जालोर का प्रसिद्ध है। सतरंगी संगमरमर खांदरा गांव पाली का प्रसिद्ध है। तो ये चारों फैक्ट आपको अच्छी तरह से याद रहने चाहिए। और संगमरमर मंडी आपको मैंने अभी बताया किशनगढ़ अजमेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी उत्तरी अरावली में अवस्थित नहीं है? ये जो चार चोटियां आपके सामने है इनमें से आपको बताना है कि कौन सी पर्वत चोटी उत्तरी अरावली में अवस्थित नहीं है। तो दोस्तों ये जो सज्जनगढ़ पर्वत चोटी है ये उत्तरी अरावली में अवस्थित नहीं है। आपको पता है सज्जनगढ़ चोटी है ये उदयपुर में स्थित है, उदयपुर दक्षिण में है, राजस्थान के दक्षिण में स्थित है उदयपुर, तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और बाकी बात करें रघुनाथगढ़, बिलाली, बरवाड़ा, ये उत्तरी अरावली में अवस्थित है। उत्तरी अरावली की सबसे ऊंची चोटी है रघुनाथगढ़ जो कि सीकर में स्थित है। इसकी ऊंचाई एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है, एक हजार पचपन मीटर इसकी ऊंचाई है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजस्थान में साधारणतः सर्वाधिक वर्षा दर्ज की जाती है? तो स्थान की बात करें तो सर्वाधिक वर्षा होती है मित्रों माउंट आबू में, इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है तो आपको ध्यान रखना है जिला का नाम आए तो झालावाड़ याद रखना है, झालावाड़ जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान में राजनीतिक गतिविधियों के संचालन हेतु सर्वप्रथम किस राज्य में 1934 में प्रजामंडल की स्थापना की गई? तो बात करें 1934 में प्रजामंडल की स्थापना तो जोधपुर में हुई थी, इसका ऑप्शन ए राइट है। इस प्रजामंडल की स्थापना जयनारायण व्यास ने की थी, यह भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, चूंप नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? बताइए दोस्तों, ये जो चूंप आभूषण है यह पहना जाता है दांतों में, इसका बी ऑप्शन राइट है। एक रखन भी दांत में पहना जाता है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछे गया, रखन चूंप ये दोनों आभूषण दांत में पहने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, रणछोड़ भट्ट ने संस्कृत में किस महाकाव्य की रचना की? तो मित्रों रणछोड़ भट्ट ने संस्कृत में राज प्रशस्ति की रचना की थी, इसका ऑप्शन बी राइट है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि कालीबंगा से हड़प्पा पूर्व की सभ्यता के मिलते जुलते अवशेष पाकिस्तान में किस स्थान पर मिले हैं? तो बात करें कालीबंगा, हड़प्पा पूर्व सभ्यता के जो मिलते जुलते अवशेष है वो मिले हैं कोट दीजी से, जो कि पाकिस्तान में है। इसका ऑप्शन सी राइट है। कालीबंगा कहाँ पर स्थित है? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, नवल सागर तालाब कहाँ स्थित है? नवल सागर तालाब बूंदी जिले में स्थित है, इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, मेमंद आभूषण पहना जाता है। बताइए दोस्तों, मेमंद आभूषण कहाँ पर पहना जाता है? तो मित्रों ये पहना जाता है सिर पर, इसका ऑप्शन ए राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित संतों में से कौन जन्म से मुसलमान था? बताइए दोस्तों, ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब है दीजिए कि इनमें से कौन से संत जन्म से मुसलमान थे। तो लालदास जी जन्म से मुसलमान थे, इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने तरुण राजस्थान एवं दिल्ली हेराल्ड समाचार पत्रों के माध्यम से सीकर के किसानों की समस्याओं को प्रचारित किया? तो दोस्तों ये जो समाचार पत्र है तरुण राजस्थान और दिल्ली हेराल्ड, इनके माध्यम से सीकर के किसानों की समस्याओं को प्रचारित किया था रामनारायण चौधरी ने। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, गोरादेह मारवाड़ के किस शासक की जान बचाई? तो गोरादेह ने मारवाड़ के शासक थे अजित सिंह राठौड़, इनकी जान बचाई थी, इसका बी ऑप्शन राइट है। जिस तरह बात करें पन्ना देह ने मेवाड़ के शासक उदय सिंह की जान बचाई थी, उसी तरह गोरादेह ने मारवाड़ के शासक अजित सिंह राठौड़ की जान बचाई थी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा सही नहीं है? बताइए दोस्तों, इनमें से कौन सा जोड़ा है वो सही सुमेलित नहीं है? तो मेवाड़ पर गुहिल राजवंश ने राज किया, ये सही है। जैसलमेर पर भाटी राजवंश ने राज किया, ये भी सही है। और मारवाड़ पर मित्रों परमारों ने राज नहीं किया था, मारवाड़ पर राज किया था राठौड़ राजवंश ने। किसने? राठौड़ राजवंश ने। इसका सी ऑप्शन है वो सही नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी बात करें गुजरात, यहाँ पर चालुक्यों ने राज किया था, ये भी सही है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो सही सुमेलित है नहीं है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर के किस कछवाहा शासक ने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की? तो दोस्तों जयपुर के जो कछवाहा शासक है महाराजा जगत सिंह द्वितीय, इन्होंने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी। तो इसका सी ऑप्शन राइट है।
अगला क्वेश्चन है, मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीनीकरण के लिए तैयार था? तो मत्स्य संघ का राज्य था धौलपुर, ये उत्तर प्रदेश के साथ मिलने के लिए तैयार था, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि अकबर की चित्तौड़ विजय के उपरांत मेवाड़ में मुगल शासकों के सिक्के जारी हुए जिन्हें कहा जाता था। तो मुगल शासकों के जो मेवाड़ में सिक्के जारी हुए थे उन्हें कहा जाता था सिक्का एलची। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। चौबीसवां क्वेश्चन है, जीवन कुटीर के गीत निम्न में से किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह गीत लिखा गया है हीरालाल शास्त्री के द्वारा, इसका ऑप्शन बी राइट है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम महिला सांसद कौन थी? तो राजस्थान की प्रथम महिला सांसद थी मित्रों शारदा भार्गव। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, करना भील किस वाद्य यंत्र का प्रसिद्ध वादक था? बताइए दोस्तों, करना भील किस वाद्य यंत्र का प्रसिद्ध वादक था? ऑप्शन आपके सामने है मोरचंग, सतारा, करना, नड़। तो नड़ वाद्य का प्रसिद्ध वादक था करना भील, इसका डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एकलिंग शिलालेख का लेखक है। बताइए दोस्तों, इनमें से एकलिंग शिलालेख जो कि 1460 ईस्वी का है, इसका लेखक कौन है? तो इसका लेखक है महेश्वर, ऑप्शन ए राइट है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, राज्य में अबरख के सर्वाधिक भंडार किस जिले में है? अबरख के जो सर्वाधिक भंडार है राजस्थान में वो है भीलवाड़ा जिले में। राजस्थान की वस्त्र नगरी भीलवाड़ा में अबरख के सर्वाधिक भंडार मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, हल्का गुलाबीपन लिए अबरख को क्या कहते हैं? हल्का गुलाबी जो अबरख होता है मित्रों उसे कहते हैं बायोटाइट। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसको हरसोंट, सेलखड़ी, सेलेनाइट तथा खुड़िया के नाम से जाना जाता है? हरसोंट, सेलखड़ी, सेलेनाइट तथा खुड़िया के नाम से जाना जाता है जिप्सम को। इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है तो आपको ये ध्यान रखना है। इकतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रतिहार शासकों में से किसने मंडोर को बदलकर मेड़ता को राजधानी बनाया? मंडोर को बदलकर मेड़ता को राजधानी बनाया था मित्रों नागभट्ट प्रथम ने। इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी राइट है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर के किस शासक ने लगातार तीन मुगल सम्राट जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब की सेवा की?
तो मिर्जा राजा जयसिंह जयपुर के शासक थे। इन्होंने तीन मुगल सम्राट जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब की सेवा की थी। तो ऑप्शन सी इसका राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, रतवाई लोकगीत किस क्षेत्र में गाए जाते हैं? तो दोस्तों रतवाई लोकगीत है ये गाए जाते हैं मेवात क्षेत्र में। इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में टंगस्टन की एकमात्र खान कहाँ स्थित है? टंगस्टन की एकमात्र जो खान है भारत में वो है डेगाना नागौर में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार ये पूछा गया है, बार बार रिपीट होता है, आपको ये ध्यान रखना है। और मित्रों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन है, राज्य में मैंगनीज के सर्वाधिक भंडारों वाला जिला है। तो मैंगनीज के जो सर्वाधिक भंडार है वो है बांसवाड़ा जिले में। इसका ऑप्शन ए राइट है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, लिथियम कहाँ पाया जाता है? बताइए दोस्तों लिथियम कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, डेगाना नागौर, वालदा सिरोही, खेतड़ी झुंझुनू, राजगढ़ अजमेर। तो मित्रों लिथियम मिलता है राजगढ़ अजमेर से, इसका डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट है ये, आपको ध्यान रखना है। डेगाना नागौर से मित्रों टंगस्टन मिलता है, भारत के एकमात्र खान है टंगस्टन की, अभी मैंने आपको बताया। खेतड़ी झुंझुनू यहाँ पर तांबे की खान है, ये आपको ध्यान रखना है, तांबे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में संगमरमर की दृष्टि से किस जिले का प्रथम स्थान है? तो मित्रों संगमरमर की दृष्टि से जो पहला स्थान है वो है राजसमंद का, इसका डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर में हवा महल का निर्माण किसने करवाया? बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया, हवा महल जो कि जयपुर में स्थित है, इसका निर्माण करवाया था सवाई प्रताप सिंह ने। इसका बी ऑप्शन राइट है, सवाई प्रताप सिंह ने जयपुर के हवा महल का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जयपुर एवं जोधपुर की स्थापना तिथि बताता है? बताइए दोस्तों इनमें से कौन जयपुर एवं जोधपुर की स्थापना तिथि बताता है? तो इसका बी ऑप्शन राइट है, बांकीदास की ख्यात जयपुर एवं जोधपुर की स्थापना तिथि बताता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राठौड़ राजवंश की कुलदेवी है। तो राठौड़ राजवंश की कुलदेवी है नागनेची माता, इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कवि सूर्यमल मिश्रण की रचना किस भाषा में है? कवि सूर्यमल मिश्रण राजस्थान के राज्य कवि है, ये आपको ध्यान रखना है। और इनकी जो रचनाएं हैं वो है मित्रों हाड़ौती भाषा में, इसका ऑप्शन ए राइट है। कवि सूर्यमल मिश्रण की एक महत्वपूर्ण रचना है जो एग्जाम में बहुत बार पूछी जाती है, वो है वंश भास्कर, ये आपको ध्यान रखना है, वंश भास्कर।
अगला क्वेश्चन है, चंद्रभागा का प्रसिद्ध मेला कहाँ लगता है? तो मित्रों चंद्रभागा का प्रसिद्ध मेला लगता है झालरापाटन झालावाड़ में। इसका डी ऑप्शन राइट है। तिरालीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले वन कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान में उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले पतझड़ वाले वन पाए जाते हैं अलवर में। इसका बी ऑप्शन राइट है। चौवालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नीति पारिस्थितिकी संरक्षण के साथ पर्यटन को बढ़ावा देती है? तो दोस्तों पारिस्थितिकी संरक्षण के साथ पर्यटन को बढ़ावा देने वाली नीति है इको टूरिज्म नीति। इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी राजस्थान में सांबर झील में गिरती है? सांबर जो झील है खारे पानी की राजस्थान की सबसे बड़ी झील, जो कि जयपुर, अजमेर और नागौर में फैली हुई है। तो दोस्तों इसमें गिरती है मेंथा नदी। मेंथी, मेंथा, खारी, खंडेला, रूपनगढ़, ये जो नदी है मित्रों सांबर झील में गिरती है। अगला क्वेश्चन है, दामना नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो मित्रों दामना नामक जो आभूषण है ये पहना जाता है अंगुली में। इसका ऑप्शन ए राइट है। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति का अनुमोदन कब किया गया? जो फर्स्ट वन नीति है इसका अनुमोदन किया गया था फरवरी 2010 में। इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है, फरवरी 2010। चलिए अगला क्वेश्चन है, वह जिला जहां लाल व पीली मृदा पाई जाती है। लाल व पीली मिट्टी अजमेर व सिरोही जिलों में पाई जाती है। इसका डी ऑप्शन राइट है। उनचासवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा एवं झालावाड़ से होकर गुजरता है? ध्यान देना दोस्तों, आपको बताना है नेशनल हाईवे जो जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा एवं झालावाड़ से होकर गुजरता है, तो उसका नाम है एन एच बारह। यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट है। आज का अंतिम क्वेश्चन है कि हाथ के अंगूठे में पहने जाने वाली अंगूठी को कहते हैं। तो मित्रों हाथ के अंगूठे में जो पहने जाने वाली अंगूठी होती है उसे कहते हैं आरसी। इसका डी ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और इन 50 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा।
और साथ में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया टेलीग्राम चैनल का, उसे जरूर ज्वाइन करें। मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि राजस्थान में कुंभलगढ़ और गोगुंदा के बीच कौन सा पठार स्थित है। तो कुंभलगढ़ और गोगुंदा के बीच बोराट का पठार स्थित है, इसका सी ऑप्शन राइट था। आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको पुनः कहता हूं, क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है, आधुनिक राजस्थान का निर्माता उपनाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन आपके सामने हरिदेव जोशी, मोहनलाल सुखाड़िया, शिवचरण माथुर, अशोक गहलोत। तो दोस्तों इसका जवाब आप जरूर दें और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।